Pratham Tehelka News.
नारनौंद में बिजली निगम के कर्मचारियों ने ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी के खिलाफ बिजली बोर्ड में जमकर प्रदर्शन किया। इस दौरान कर्मचारी नेताओं ने कहा कि सरकार ने बिजली कर्मचारियों के ऑनलाइन ट्रांसफर कर दिए हैं और नए साल की शुरुआत में सरकार ने ऐसा किया है, हम इस ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी का विरोध करते हैं। वहीं यूनिट प्रधान रामदिया शर्मा ने कहा कि सरकार ऑनलाइन ट्रांसफर कर रही है, जिसको लेकर हमने गेट मीटिंग कर सरकार के खिलाफ विरोध जताया है। उन्होंने कहा कि हमारे कई कर्मचारियों की ट्रांसफर कर दी गई है, जिसे निगम और कर्मचारियों का नुकसान होगा, क्योंकि बदली होने के बाद नई जगह पर नया काम देखने में काफी समय लगता है और जेई व कर्मचारियों को लाइन का पता नहीं होता, जिसके कारण हादसे भी होते हैं। वहीं इस बात को लेकर कर्मचारी यूनियनों व कर्मचारियों में भारी रोष है।
ये ऑनलाइन ट्रांसफ़र पॉलिसी के खिलाफ की जा रही है, क्योंकि अब कुछ ही दिन पहले जेई फर्स्ट की यूडीसी एलडीसी की ट्रांसफ़र कर दी गई है, जिससे निगम का और कर्मचारियों का काफ़ी लॉस होगा, क्योंकि बदली होने के बाद नई जगह पर नया काम सीखने में काफ़ी समय लगता है और जेईओ को लाइन का पता लगने में काफ़ी समय लग जाता है, परमिट लेने में दिक्कतें आती है, जिससे एक्सीडेंट होने के काफ़ी खतरे बढ़ जाते हैं, जिससे यूनियनों में काफ़ी रोष है, कर्मचारियों में काफ़ी रोष है।
क्या चाहते हो आप?
हम चाहते हैं कि ट्रांसफ़र पॉलिसी को एकदम से समाप्त किया जाए और जो निगम के कार्य हैं वो सुचारू रूप से चलते रहें, यही यूनियन चाहती है। और हमारा हमारी पाँच तारीख को और गेट मीटिंग है और छः तारीख को एमडी कार्यालय का घेराव है। अगर तब भी सरकार नहीं मानती, निगम मैनेजमेंट नहीं मानती, तो आंदोलन को और भी तेज किया जाएगा।
इस दौरान कर्मचारियों ने कहा कि हम चाहते हैं कि ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी को बंद किया जाए ताकि निगम के कार्य सुचारू रूप से चलते रहे। हालाँकि अब देखना होगा कि सरकार के खिलाफ कर्मचारियों के इस प्रदर्शन का सरकार पर क्या असर पड़ता है। प्रथम तहलका के लिए नारनौंद से प्रवीण कुमार की रिपोर्ट।